तो friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक डिज़र्ट। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में घी को गरम कर लेंगे। मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हुए हैं, जिसमें मैंने काजू, बादाम और किशमिश लिया है। तो इन्हें भी घी में फ्राई कर लेंगे। हमें इन्हें हल्का ही फ्राई करना है। इन्हें एक कटोरी में निकाल देंगे और सेम कढ़ाई में हम सेवैयाँ लेंगे और इन्हें भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ये मैंने रोस्टेड सेवैयाँ ली हुई हैं, तो ज़्यादा इन्हें फ्राई नहीं करेंगे। अगर आप बिना रोस्टेड वाली सेवैयाँ लें तो उसे अच्छे से फ्राई करें। अब हम इसमें दूध डालेंगे। मैंने यहाँ पे आधे लीटर दूध लिया है। इसे अच्छे से सेवैयाँ में मिक्स करेंगे। अब चीनी डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। दूध में बॉयल आने देंगे और सेवैयाँ को पकने देंगे। आप देख सकते हैं दूध में अच्छे से बॉयल आ चुका है। अब हम इसे लो फ्लेम पर पकने देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलें, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता जाएगा। अब हम कस्टर्ड पाउडर लेंगे। यहाँ मैंने वैनिला कस्टर्ड पाउडर लिया है, तो दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर में थोड़ा सा दूध मिलाकर इसे मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं दूध की क्वांटिटी काफ़ी कम हो चुकी है। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके कस्टर्ड पाउडर को भी अपनी सेवैयाँ में मिला लेंगे।
जैसे ही आप कस्टर्ड पाउडर को सेवैयाँ में मिलाएंगे, सेवैयाँ गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। अगर आपके घर में अचानक से मेहमान आ जाए तो आप इसे घर पर ज़रूर बनाएं और अपना अनुभव Priya's Kitchen पर शेयर करें। आप देख सकते हैं सेवैयाँ गाढ़ी हो गई है। इसे दो मिनट और गैस पे पकने देंगे। अब हम गैस बंद करेंगे। यहाँ मैंने एक कटोरी में चॉकलेट बिस्किट लिए हैं, जिसे हम छोटा-छोटा तोड़ लेंगे। इस तरीके से दो ग्लास लेंगे और इसमें सबसे पहले हमने जो सेवैयाँ बनाई हुई हैं उसे डालेंगे, ऊपर से चॉकलेट बिस्किट, फिर से सेवैयाँ डालेंगे, ऊपर से फिर चॉकलेट की लेयर, चॉकलेट बिस्किट की लेयर डालेंगे। इसी तरह से दो से तीन बार हम कर लेंगे। ऊपर से फिर से हम सेवैयाँ डालेंगे और इसे ऊपर से ड्राई फ्रूट्स से डेकोरेट करेंगे। इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रखें और पाँच मिनट के बाद आप इसे निकालेंगे तो यह बहुत अच्छे से जम जाएगी और फिर आप इसे एंजॉय करें। आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें और अपना अनुभव Priya's Kitchen पर शेयर करें। अब मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।